हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब ठीक होंगे। आज के करंट अफेयर सेशन में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं upcoming sports event 2023, आगामी खेल आयोजन 2023 के बारे में बात करने वाले हैं। अगर आप कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे वो सेंट्रल लेवल की हो, स्टेट लेवल की हो, हर एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। और इससे क्वेश्चंस बनते ही बनते, क्योंकि स्पोर्ट्स वाले टॉपिक से तो बहुत क्वेश्चन बनते हैं, और अगर जो upcoming sports हैं उससे तो बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं। तो ये टॉपिक तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, लास्ट तक बने रहना, कुछ ना कुछ इंटरेस्टिंग पॉइंट आपको जरूर मिलेगा, ठीक है। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। So the first question is, which country will host the 2024 Summer Olympic Game? 2024 के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों की मेजबानी कौन सा देश करेगा? और इससे आपको आइडिया आ जाएगी क्वेश्चन बनते कैसे हैं, ठीक है। तो बात चल रही है 2024 के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों की कि उसमें मेजबानी कौन करेगा, फ्रांस करेगा, ठीक। अब इसके बारे में मैं डिटेल में भी इंफॉर्मेशन लाई हूँ, ये भी आपको बहुत अच्छा लगेगा, ऐसा कहीं भी नहीं मिलेगा आपको कि आपको डिटेल में इंफॉर्मेशन भी मिल रही है उसके बाद, ठीक है। तो कहाँ पर होने वाला है ये? पेरिस में होने वाला है, फ्रांस के पेरिस में होने वाला है। और जो एडिशन है वो थर्टी थर्ड नंबर का एडिशन है, ठीक है। मोटो क्या है? गेम्स वाइड ओपन। तीन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। पहले होस्ट कौन करेगा, ठीक है, एडिशन कौन सा है, मोटो कौन सा है, ये तीन तो आप लोग को बिल्कुल बाय हार्ट याद होने चाहिए ही चाहिए, ठीक है। अब ये तो हम 2024 समर ओलंपिक गेम्स की बात कर रहे हैं। अब प्रीवियस एडिशन भी देख लेते हैं, क्योंकि अब उससे आगे का या फिर उससे पीछे का जरूर पूछा जाता है, छह महीने पहले के भी आते ही आते हैं करंट अफेयर, ठीक है। तो जो 2024 में थर्टी थर्ड नंबर का हो रहा है, तो इससे पहले 32 नंबर का हुआ होगा, जो कि 2020 में हुआ, होना था, लेकिन रीशेड्यूल हुआ 2021 में। 2020 में तो कोरोना हो गया था, इसीलिए 2021 में हुआ, ठीक है। और हुआ कहाँ? जापान के टोक्यो में हुआ। मैस्कॉट क्या था? मिराई तोवा था। और टॉप थ्री कौन कौन सी रही? ठीक है, यूएसए रहा, फिर चाइना, देन जापान, ठीक है। और इंडिया फोर्टी एट्थ नंबर पे रहा था, ठीक है। और जो समर ओलंपिक गेम्स है वो सबसे पहले 1896 में स्टार्ट हुए थे ग्रीस में, ठीक है। ये क्वेश्चन स्टैटिक का बन सकता है कि समर ओलंपिक गेम्स कब स्टार्ट हुए थे? 1896 में ग्रीस में हुआ था, ठीक। अब हमने 32 भी देख लिया कि थर्टी सेकंड नंबर का कब हुआ था समर ओलंपिक गेम्स, और 33 नंबर का कब होने वाला है, फ्रांस में होने वाला 2024 में। अब थर्टी फोर्थ नंबर का भी देख लेते हैं जो कि अपकमिंग होने वाला है उसके चार साल बाद, क्योंकि हर चार साल में होते हैं। 2024 के बाद होगा 2028 में थर्टी फोर्थ नंबर का, वो होगा यूएसए के लॉस एंजलिस में, ठीक है। तो पूरी इंफॉर्मेशन दे दी, उम्मीद कर रही हूँ इससे आगे तो आपको और कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है। प्रीवियस भी बता दिया और उससे आगे का भी बता दिया, उससे आगे का भी बता दिया, ठीक।
तो next question is which country will host the 2026 winter Olympic Games? अब बात चल रही है 2026 के शीतकालीन ओलंपिक खेलों की मेजबानी कौन सा देश करेगा, ठीक है। तो ये कौन सा देश करेगा, ये ऐसे क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। ये करेगा इटली, ठीक। मेजबानी कौन करेगा, इससे क्वेश्चंस ऐसे आते ही आते हैं, ठीक है। तो कौन मेजबानी करेगा, फिलहाल इटली कर रहा है। तो देखते हैं हम, ठीक है। वेन्यू कहाँ पर है, इटली के मिलान एंड कॉर्टिना में है और ट्वेंटी फिफ्थ एडिशन है इसका। मोटो है ड्रीमिंग टुगेदर, ठीक है, जो कि 2026 के विंटर ओलंपिक गेम्स में होने वाला है। अब जो इस बार का होगा 2026 का, वो 25वां एडिशन है, तो 25वें से पहले होगा 24वां एडिशन जो कि 2022 में हुआ था, ठीक। ये भी हर चार साल में होता है, ठीक है। तो 2022 में जो हुआ था ट्वेंटी फोर्थ नंबर का, वो चाइना के बीजिंग में हुआ था। इसका मोटो था together for a shared future और मैस्कॉट था बिंग डुएन डुएन, ठीक है। टॉप थ्री रैंक में कौन कौन सी कंट्री रही, नॉर्वे, जर्मनी एंड चाइना। और इंडिया के कोई भी मेडल नहीं आया, कोई बात नहीं, हम 2026 के लिए बेस्ट ऑफ लक बोलते हैं, बहुत अच्छे मेडल लेकर आएगा इंडिया, ठीक है। अब विंटर ओलंपिक गेम सबसे पहले कहाँ हुआ था, 1924 में फ्रांस के सामोनिक्स में हुआ था, ठीक है। ऐसा क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि सबसे पहले कब स्टार्ट हुआ था, 1924 में सामोनिक्स में हुआ था, जो कि फ्रांस में है, ठीक। नेक्स्ट है in which year next summer Para Olympic will be held. अगला ग्रीष्मकालीन पैरा ओलंपिक किस वर्ष आयोजित किया जाएगा। नेक्स्ट की बात चल रही है पैरा ओलंपिक्स, ठीक है। पैरा ओलंपिक्स की बात चल रही है कि समर का पैरा ओलंपिक्स कब होने वाला है, 2024 में, ठीक, 2024 में होने वाला है। तो देखते हैं इसका थोड़ा हम, ठीक है। 2024 का जो समर पैरा ओलंपिक है वो पेरिस फ्रांस में होने वाला है, मेजबानी फ्रांस करने वाला है। सेवनटीन्थ एडिशन है, मोटो है गेम्स वाइड ओपन, 2024 की बात चल रही है, ठीक। इससे पहले 2020 में होना था, अगेन कोविड के कारण रीशेड्यूल कर दिया था, तो 2021 में हुआ था। उसकी मेजबानी जापान ने की थी। मोटो था यूनाइटेड बाय इमोशन और मैस्कॉट था सोमेटी। और टॉप थ्री रैंक पर रहे थे चाइना, ब्रिटेन एंड यूएसए, ठीक। चाइना अगेन चाइना सबसे ऊपर रहा था। इंडिया की ट्वेंटी फोर्थ रैंक रही थी। अगर हम समर पैरा ओलंपिक की बात करें तो ये रोम में स्टार्ट हुआ था, 1960 में स्टार्ट हुआ था, ठीक। अब देखो अभी 2024 में तो होने वाला है, फिर चार साल बाद कब होगा, फिर 2028 में होगा, है ना, जो एटीन्थ एडिशन होगा। इस बार का 2024 का तो सेवनटीन्थ एडिशन है, 2028 का एटीन्थ एडिशन होगा, वो यूएसए लॉस एंजलिस में होने वाला है, ठीक।
नेक्स्ट है in which year next winter Paralympic will be held. अभी समर पैरालंपिक की बात चली थी, अब विंटर पैरालंपिक्स की बात चली। अगला शीतकालीन पैरालंपिक किस वर्ष आयोजित किया जाएगा? ठीक है, अब मुझे आप बताना पैरालंपिक में कौन भाग ले सकते हैं करके, ये भी मैंने पूरी डिटेल में वीडियो बनाई थी, ठीक है, मुझे कमेंट डाउन करना। तो फिलहाल हम बात करते हैं शीतकालीन पैरालंपिक किस वर्ष होने वाला है। विंटर की बात चल रही है, 2026 में होने वाला है विंटर पैरालंपिक्स, ठीक है। तो 2026 का विंटर पैरालंपिक इटाली में अगेन इसको होस्ट कर रहा है मिलान एंड कोर्टिया इटाली, और फोर्टीन्थ एडिशन है, ठीक है। अभी तक की यही इंफॉर्मेशन आई है हमारे पास। अब देखो तो ये हर चार साल में होता है, चार साल पहले 2022 में हुआ था, तो बीजिंग चाइना ने वेन्यू था इसका, होस्ट किया था। मोटो था together for a share future, mascot था श्वे रॉन रॉन, ठीक है। टॉप थ्री में रहे थे सबसे पहले अगेन चाइना, कहाँ चाइना पीछे नहीं है, हर जगह चाइना आगे है, ठीक है। यूक्रेन देन कनाडा, ठीक। अगर हम विंटर पैरा ओलंपिक्स की बात करें तो स्वीडन में स्टार्ट हुआ था, 1976 में स्टार्ट हुआ था, ठीक है। और इस बार का कहाँ हो रहा है, इटाली में हो रहा है, फोर्टीन्थ एडिशन है 2026 का विंटर पैरा ओलंपिक, याद कर लो बिल्कुल। नेक्स्ट है अपना which of the following will host 2026 Commonwealth Games. निम्नलिखित में से कौन 2026 राष्ट्रमंडल खेलों की मेजबानी करने वाला है? 2026 में अपने कॉमनवेल्थ गेम्स हो रहे हैं, तो इसकी मेजबानी कौन करेगा? ऑस्ट्रेलियन स्टेट ऑफ विक्टोरिया, ठीक है, ऑस्ट्रेलियन स्टेट ऑफ विक्टोरिया। तो थोड़ा देखते हैं हम 2026 का जो कॉमनवेल्थ गेम है ऑस्ट्रेलिया में होने वाला है, ठीक है, ट्वेंटी थर्ड एडिशन है, हर चार साल में होता है। अगेन अगर 2026 में हुआ है तो इससे पहले 2022 में हुआ होगा, ठीक है, 2022 में हुआ था और 22 एडिशन था वो। हमें पहले की भी पता होना चाहिए क्योंकि पास्ट का भी जरूर पूछते हैं। वेन्यू रहा इंग्लैंड, मोटो था sport is just the beginning, mascot था पैरी द बुल। इस पे मैं पूरी वीडियो लेकर आई थी कॉमनवेल्थ गेम्स पे, अगर जिसने वो वीडियो देखी होगी वो खुद ही बता देंगे क्या क्या हुआ था यहाँ पर, ठीक है। टॉप थ्री पे रहे ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, कनाडा। चलो यहाँ तो ऑस्ट्रेलिया आया, यहाँ चाइना नहीं आया, बहुत ही अच्छी बात है। ऑस्ट्रेलिया आया, इंग्लैंड, देन कनाडा, और इंडिया रही अपनी फोर्थ रैंक पे, बहुत ही अच्छी बात है, ये भी अचीवमेंट की बात है। इंडिया अपनी फोर्थ रैंक पे रही थी 2022 के कॉमनवेल्थ गेम्स में, ठीक है। अगर हम कॉमनवेल्थ गेम्स की बात करें, सबसे पहले हैमिल्टन में स्टार्ट हुआ था 1930 में, ठीक। नेक्स्ट है Japan is scheduled to host the 2026 Asian Game, which edition is this? Japan 2026 एशियाई खेलों की मेजबानी करने वाला है, यह कौन सा संस्करण है? देखो क्वेश्चन कैसे भी पूछ सकते हैं, या तो पूछ देंगे होस्ट कौन कर रहा है, नेक्स्ट कब होने वाला है, एडिशन कौन सा है, प्रीवियस कौन सा था, मोटो क्या था, ठीक है, और अगर जीत गया तो जीतने वाली कंट्री का नाम पूछा जाता है। इनसे क्वेश्चन बनते हैं हमेशा, हमेशा इन्हीं से क्वेश्चन बनते हैं, इसीलिए मैं बार बार बोलती हूँ एडिशन जानना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आप होस्ट कंट्री जान लेते हैं, नेक्स्ट ईयर जान लेते हैं, प्रीवियस ईयर जान लेते हैं, लेकिन आप एडिशन भूल जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पूछ रखा है 2026 का जो एशियन गेम है उसका कौन सा एडिशन है, ठीक है। Japan is scheduled to host, again Japan मेजबानी करने वाला है, ठीक है, 2026 के एशियन गेम्स की। इसमें यह हमें पता चल गया जापान मेजबानी करने वाला है। क्वेश्चन पूछ रखा है कि संस्करण कौन सा है, ट्वेंटियथ संस्करण है, ठीक है, ट्वेंटियथ संस्करण है। तो देखते हैं 2026 के Asian games Aichi and Nagoya Japan host करने वाला है, ट्वेंटियथ एडिशन है। मोटो क्या है, इमेजिन वन एशिया। हर चार साल पहले होता है, अगर 2026 में हुआ तो पहले हुआ होगा 2022 में, तो 2022 में हुआ था, चाइना ने इसको होस्ट किया था। मोटो था हार्ट टू हार्ट और एट द रेट फ्यूचर, ठीक। टॉप थ्री में रहे China again, then Japan, then South Korea, और इंडिया अपनी नाइन्थ रैंक पे रहा। बहुत ही अचीवमेंट की बात है ये भी, ठीक है। इंडिया अपना नाइन्थ रैंक पे रहा था 2022 के एशियन गेम्स में, नाइनटीन्थ एडिशन था, ठीक है। और जो एशियन गेम है सबसे पहले वो न्यू दिल्ली में 1951 में स्टार्ट हुआ था। अगर हम नेक्स्ट की बात करें, अगर 2026 में हो रहा है हमारा, तो नेक्स्ट होगा 2030 में, ठीक है, जिसका 21वां एडिशन होगा। इस बार का अगर 20वां एडिशन है तो 2030 का 21वां एडिशन होगा, जो का वेन्यू होगा दोहा कतर में, और मोटो होगा your gateway, ठीक। नेक्स्ट है where is the FIFA World Cup 2026 scheduled to be held. FIFA विश्व कप 2026 कहाँ आयोजित होने वाला है? ये होने वाला है यूएस, कनाडा एंड मैक्सिको, ठीक है। फीफा वर्ल्ड कप 2026, जो फीफा वर्ल्ड कप है अपना 2026 का, वो द यूएस, कनाडा और मैक्सिको में होने वाला है, ठीक है। थोड़ा देखते हैं इसके बारे में। होस्ट कंट्रीज रहेंगे 2026 की Canada, Mexico, United State. Twenty third edition है, ठीक है। इससे पहले ये भी चार साल का, हर चार साल के हैं। जो इससे पहले हुआ था 22 एडिशन 2022 में हुआ था, ठीक है, 20 नवंबर से 18 दिसंबर के बीच में हुआ था। वेन्यू था कतर, ठीक। अब देखते हैं the first FIFA World Cup was organised at Montreux, Uruguay in 1930। सबसे पहले 1930 में हुआ था फीफा वर्ल्ड कप मोंटे में, ठीक है। और इसका हेडक्वार्टर है जूरिच, स्विट्जरलैंड में। First football club in the world Sheffield football club. पूछ सकते हैं कि सबसे पहला फुटबॉल क्लब कौन सा था, ठीक। नेक्स्ट है which of the following countries have been selected to host the FIFA Women World Cup 2023। FIFA महिला विश्व कप, अभी तक बात चल रही थी ओनली फीफा वर्ल्ड कप 2026 की, अब बात चल रही है FIFA women's world cup 2023। FIFA की बात चल रही है, लेकिन वुमेन्स वर्ल्ड कप 23 की मेजबानी के लिए निम्नलिखित में से किस देश का चयन किया गया है, ठीक। ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड का चयन किया गया है।
ठीक है, फीफा वुमेन्स वर्ल्ड कप 2023 के लिए। अब ये 2023 में होने वाला है। ऑस्ट्रेलिया एंड न्यूजीलैंड की होस्ट कंट्रीज होंगी। <clears throat> सॉरी, एडिशन है, नाइन्थ एडिशन है, ठीक है, नाइन्थ एडिशन है। इससे पहले 2019 में हुआ था, ठीक। वेन्यू था फ्रांस, विनर रहे था यूनाइटेड स्टेट और नीदरलैंड रहा था रनर अप, ठीक है। यूनाइटेड स्टेट ने नीदरलैंड को हराया था तो यूनाइटेड स्टेट जीता था, ठीक। अगर हम first FIFA women world cup की बात करें, चाइना में 1991 में हुआ था, जिसमें यूनाइटेड स्टेट जीता था इस उस टाइम भी, ठीक है, जब सबसे पहले हुआ था वुमेन वर्ल्ड कप। नेक्स्ट है, which of the following country will host 2023 FIFA under 20 world cup. देखो अभी तक फीफा वर्ल्ड कप की बात चल रही थी, वुमेन्स कप की बात चल रही थी, अब चल रही है अंडर 20 वर्ल्ड कप की, लेकिन फिर फीफा में ही है ये अभी तक, ठीक है। तो 2023 फीफा अंडर 20 विश्व कप की मेजबानी कौन करने वाला है? इंडोनेशिया, ठीक है, इंडोनेशिया। तो 2023 फीफा अंडर 20 वर्ल्ड कप है, जिसकी होस्ट कंट्री इंडोनेशिया होगी। एडिशन है ट्वेंटी थर्ड एडिशन है, ठीक। तो इससे पहले 2022 में हुआ था, सॉरी 2019 में हुआ था, बाईसवां एडिशन था, मैंने दोनों मिक्स कर दिया, ठीक है। ट्वेंटी सेकेंड एडिशन था और 2019 में हुआ था, ठीक है। इस बार का ट्वेंटी थर्ड है तो पहले का ट्वेंटी टू होगा। वेन्यू रहा पोलैंड, विनर रहा यूक्रेन, रनर अप रहा साउथ कोरिया। यूक्रेन ने साउथ कोरिया को हराया, ठीक है, तो यूक्रेन जीता था। अगर हम बात करें सबसे पहला FIFA under twenty world cup कब हुआ था, 1977 में तुनिशिया में हुआ था, सोवियत यूनियन जीता था उस बार, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, ऐसी इन्फॉर्मेशन आपको कहीं नहीं मिलेगी, ठीक। नेक्स्ट है अपना, which is the host country for FIFA under 17 world cup in 2023। अभी तक अंडर 20 की बात चल रही थी, है नी, अंडर 20 की बात चल रही थी, फीफा में ही चल रहा अभी। पहले फीफा हमने वर्ल्ड कप की बात करी, ठीक, फिर हमने वुमेन्स कप की बात करी, फिर हमने अंडर 20 की बात करी, अब हम बात कर रहे हैं अंडर 17 की, 2023 की, कि मेजबानी कौन करने वाला है। 2023 में फीफा अंडर 17 वर्ल्ड कप हो रहा है, उसकी मेजबानी कौन करने वाला है? पेरू, ठीक। तो होस्ट कंट्री है पेरू, <clears throat> सॉरी एडिशन होगा नाइनटीन्थ एडिशन, नाइनटीन्थ एडिशन होगा जो 2023 में फीफा अंडर 17 वर्ल्ड कप होने वाला है, वो नाइनटीन्थ एडिशन होगा। होस्ट कंट्री होगी पेरू और प्रीवियस एडिशन रहा 2019 में, एटीन्थ एडिशन था। वेन्यू रहा ब्राजील, ब्राजील जीता ही था, जीता भी ब्राजील ही था और होस्ट कंट्री भी ब्राजील थी। ब्राजील ने मैक्सिको को हराया था, ठीक है। फीफा अंडर 17 वर्ल्ड कप 1985 में सबसे पहले चाइना में हुआ था, 1985 में चाइना में हुआ था, जिसमें नाइजीरिया जीता था, ठीक है।
नेक्स्ट है अपना, चलो फीफा से हट जाते हैं, अब आते हैं क्रिकेट पे। Which country will host the 2023 ICC cricket world cup? देखो फीफा वगैरह फिर भी कम बच्चे जानते हैं, लेकिन क्रिकेट का तो हर कोई जानेगा, क्रिकेट का तो हर कोई इंटरेस्टेड रहता है, ठीक। 2023 आईसीसी क्रिकेट विश्व कप की मेजबानी कौन सा देश करने वाला है? इंडिया, अपना भारत, ठीक है। 2023 आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप की मेजबानी अपना इंडिया करने वाला है। थोड़ा देखते हैं हम 2023 जो आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप है उसको इंडिया होस्ट कर रहा है, थर्टींथ एडिशन है, ठीक। अगर 2023 में हुआ तो इससे पहले 2019 में हुआ होगा, बारहवां एडिशन था। होस्ट कंट्री थी इंग्लैंड एंड वॉल्व्स, ठीक है। इंग्लैंड जीता था और रनर अप न्यूजीलैंड रहा था, मतलब इंग्लैंड ने न्यूजीलैंड को हराया था, इंग्लैंड जीत गया था, ठीक। सबसे पहले आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 1975 में इंग्लैंड में हुआ था, जिसमें वेस्ट इंडीज जीती थी, ठीक है। और most cricket world cup win, कौन सी कंट्री सबसे ज्यादा वर्ल्ड कप लेकर गई है? ऑस्ट्रेलिया, पाँच वर्ल्ड कप लेकर गई है। बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है ये, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये तो पूछ सकते हैं सबसे पहला कब हुआ था? 1975 में इंग्लैंड में हुआ था। और सबसे ज्यादा जो क्रिकेट में वर्ल्ड कप लेकर गई है ऑस्ट्रेलिया लेकर गई है पाँच बार, ठीक। 2023 में जो होने वाला है उसको इंडिया होस्ट कर रही है, थर्टींथ एडिशन है। अगर 2023 में हो रहा है तो चार साल बाद कब होगा? 2027 में, ठीक। चार साल का गैप होता है। तो अब जब 27 में होने वाला है वो कौन सा एडिशन होगा? फोर्टीन्थ एडिशन होगा। उसको South Africa, Zimbabwe and Namibia host कर रही है, ठीक है। इस बार तो इंडिया कर रही है, होस्ट कंट्रीज ये लिखी है मैंने अगले साल की, मतलब अगले टाइम की, ठीक है, 2027 की। नेक्स्ट है which country will host the 2025 ICC women cricket world cup. अब क्रिकेट की बात चल रही है तो अभी तक तो आईसीसी वर्ल्ड कप की बात चल रही थी, अब क्रिकेट में वुमेन्स की बात चल रही है। 2025 में आईसीसी वुमेन क्रिकेट वर्ल्ड कप की मेजबानी कौन सा देश करने वाला है? अपना इंडिया। इस बार इंडिया का ही नाम आ गया है, ठीक है। तो देखते हैं 2025 ICC women cricket world cup India host कर रहा है, थर्टींथ एडिशन है, ठीक है। इससे पहले 2022 में हुआ था, ट्वेल्थ एडिशन था, न्यूजीलैंड ने होस्ट किया था, ऑस्ट्रेलिया जीती थी इंग्लैंड से, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया जीती थी इंग्लैंड से। सबसे पहले ICC cricket world cup women's का इंग्लैंड में हुआ था 1973 में, उसमें इंग्लैंड ही जीती थी। सबसे ज़्यादा कौन सी कंट्री है जो आईसीसी वुमेन्स वर्ल्ड कप लेकर गई है? अगेन ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया तो सबसे आगे है क्रिकेट में, ये तो आपको सब पहले से पता होगा। वर्ल्ड कप में पाँच ट्रॉफीज लेकर गई है और वुमेन्स में बात करें तो सात ट्रॉफीज लेकर गई है, ठीक है।
नेक्स्ट है which of the following country will host the ICC men T twenty world cup in 2024? निम्नलिखित में से कौन सा देश 2024 में आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की मेजबानी करने वाला है? अगेन क्रिकेट मेंस में बात चल रही है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की, ठीक। मेजबानी कौन करने वाला है? United State and West Indies. तो 2024 का ICC men T twenty world cup की मेजबानी United State and West Indies host करने वाला है। नाइन्थ एडिशन है, ठीक है। तो इससे पहले 2022 में हुआ था, तो ऑब्वियसली एट्थ एडिशन होगा, जो कि 16 अक्टूबर से 13 नवंबर के बीच में चला, ऑस्ट्रेलिया ने होस्ट किया था, ठीक। सबसे पहला ICC men T twenty world cup 2007 में साउथ अफ्रीका में हुआ था, जिसमें इंडिया जीती थी। तो ये जानना तो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गया अगर अपना भारत का नाम आ गया तो, ठीक है। 2007 में हुआ था सबसे पहले T twenty world cup men's का, साउथ अफ्रीका में हुआ था, इंडिया जीती थी। और सबसे ज्यादा ICC men T twenty world cup की कप कौन लेकर गया है, ट्रॉफीज कौन लेकर गया है? वेस्ट इंडीज दो ट्रॉफीज लेकर गया है, ठीक है। नेक्स्ट है, अब 2024 होने वाला है ICC men T twenty world cup, जिसको यूनाइटेड स्टेट और वेस्ट इंडीज होस्ट कर रहे हैं, नाइन्थ एडिशन है। अगला होगा 2026 में, जिसका टेंथ एडिशन होगा, उसको होस्ट करेगा अपना इंडिया एंड श्रीलंका, ठीक है। नेक्स्ट की बात चल रही है, ठीक। So the next question is, which of the following country will host the 2024 Women's T20 Cricket World Cup? निम्नलिखित में से कौन सा देश 2024 महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप की मेजबानी करेगा? बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अब महिला विश्व कप को या महिला क्रिकेट टीम को, कोई भी महिला क्रिकेट टीम हो, बहुत ज्यादा तवज्जो दी जा रही है, तो वो तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन ही जाता है, ठीक है। तो फिलहाल पूछ रहे हैं जो 2024 में महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप की मेजबानी करेगा वो कौन सा देश होगा? बांग्लादेश, ठीक है। तो होस्ट कंट्री है बांग्लादेश और नाइन्थ एडिशन है जो अब होगा 2024 में होगा women's T twenty world cup, उसका नाइन्थ एडिशन है। तो नाइन्थ एडिशन से पहले एट्थ एडिशन रहा होगा जो कि 2023 में हुआ। होस्ट कंट्री थी साउथ अफ्रीका, विनर रहा था ऑस्ट्रेलिया और रनर अप कंट्री रही थी साउथ अफ्रीका, ठीक है। The first first ICC women T twenty world cup was held in 2009 in England. 2009 में सबसे पहला हुआ था जो कि इंग्लैंड में हुआ था और इंग्लैंड ही जीता था, ठीक है। और ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सबसे ज्यादा women's T twenty world cup कौन सी कंट्री जीती है? ऑस्ट्रेलिया जीती है, पांच बार जीती है, फाइव वर्ल्ड कप लेकर आई है ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये दोनों। कब शुरू हुआ था? 2009 में हुआ था, इंग्लैंड में हुआ था और इंग्लैंड ही जीता था उस टाइम पे 2009 में। सबसे ज्यादा T twenty world cup women's में कौन लेकर आया है? ऑस्ट्रेलिया, ठीक है।
2024 में नाइन्थ एडिशन होने वाला है, बांग्लादेश होस्ट कंट्री है। नेक्स्ट कब होगा? वो होगा 2026 में, जो कि टेंथ एडिशन होगा और इंग्लैंड होगी होस्ट कंट्री। ठीक, So the next question is, which country will host the 2025 ICC Women Under 19 World Cup? 2025 ICC महिला अंडर 19 विश्व कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? मलेशिया एंड थाईलैंड। ठीक है, मलेशिया एंड थाईलैंड 2025 आईसीसी महिला अंडर 19 विश्व कप की मेजबानी करने वाला है। थोड़ा देखते हैं इसके बारे में हम। Host country Malaysia and Thailand रहेगी। 2025 ICC women under 19 world cup की सेकेंड एडिशन है, तो इससे पहला 2023 में हुआ था पहली बार। ठीक है, साउथ अफ्रीका ने होस्ट किया था और अपनी इंडिया जीती थी। बहुत ही इंपॉर्टेंट बन जाता है, जब इंडिया जीती तो पूछ सकते हैं ये क्वेश्चन कि ICC women under 19 world cup 2023 की होस्ट कंट्री कौन सी थी? साउथ अफ्रीका। विनर रही इंडिया, रनर अप रहा इंग्लैंड। ठीक, अब जो 2025 में सेकंड एडिशन होने वाला है जिसका host country Malaysia and Thailand है, उसके बाद नेक्स्ट और देखते हैं, नेक्स्ट टू नेक्स्ट एडिशन होगा वो, जो कि थर्ड नंबर का होगा, 2027 में होगा। होस्ट कंट्री होगी बांग्लादेश एंड नेपाल। ठीक है, तो उम्मीद करती हूँ आपको काफी हेल्पफुल लग रहा होगा, हर एक पॉइंट कवर हो रहा है इसमें। So the next question is, which country will host the 32nd Southeast Asian Games 2023? कौन सा देश 32वें दक्षिण पूर्वी एशियाई खेलों 2023 की मेजबानी करेगा? ठीक है, कंबोडिया। तो कंबोडिया जो है वो 32वें दक्षिण पूर्व एशियाई खेलों 2023 की मेजबानी करने वाला है। थोड़ा देखते हैं इसके बारे में भी हम। ठीक है, होस्ट कंट्री है अपना कंबोडिया। ठीक है, एडिशन है थर्टी सेकेंड एडिशन है। ठीक है, जो कि 32 South East Asian Game 2023 Cambodia host country है। और प्रीवियस एडिशन थर्टी फर्स्ट रहा 2021 में। होस्ट कंट्री उस टाइम थी वियतनाम की हनोई और विनर भी वियतनाम ही रहे था। ठीक है, अब नेक्स्ट टू नेक्स्ट भी देख लेते हैं। 33 एडिशन होगा 2025 में होगा, जिसकी होस्ट कंट्री होगी थाईलैंड। ठीक, नेक्स्ट है the 2023 IBA Man Boxing World Championship will be held in which country? अब बॉक्सिंग की बात चल रही है, क्रिकेट हो गया पूरा, वुमेन्स की बात चल गई, अंडर 19 की बात चल गई, डीफ की बात चल गई, सारी बातें चल गई क्रिकेट की। अब हम बात करते हैं बॉक्सिंग में 2023, ठीक है, IBA man boxing world championship किस देश में आयोजित होने वाला है? ठीक है, उज्बेकिस्तान में। ठीक, देखते हैं तो होस्ट कंट्री है अपनी उज्बेकिस्तान। ठीक, 22 एडिशन है इस बार का। तो इससे पहले अभी जो 2023 में होने वाला है उसका तो 22वां एडिशन है, इससे पहले हुआ था 2021 में, उसका 21वां एडिशन था। सर्बिया में होस्ट किया था, विनर रहा था क्यूबा।
ठीक है। अब देखते हैं सबसे पहले जो आई बी आई बी की फुल फॉर्म है इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन, तो बॉक्सिंग से रिलेटेड है। तो जो आईबीए की मैन बॉक्सिंग वर्ल्ड चैंपियनशिप थी सबसे पहले 1974 में हुई थी क्यूबा में, क्यूबा ही जीता था, ठीक है। अब नेक्स्ट होने वाला है 2025 में, जिसकी होस्ट कंट्री है जापान, ट्वेंटी थर्ड एडिशन होगा उसका, ठीक। नेक्स्ट है which country will host the 2023 BWF world badminton championship. 2023 BWF, यहाँ बैडमिंटन की बात चल रही है, बैडमिंटन चैंपियनशिप की मेजबानी कौन सा देश करने वाला है, ठीक है, अपना डेनमार्क, ठीक है, डेनमार्क इसकी मेजबानी करेगा। तो बात चल रही है 2023 BWF world badminton championship की, कोपनहेगन डेनमार्क इसको होस्ट कर रहा है, ट्वेंटी एट्थ एडिशन है, ठीक, इस बार का 2023 का। अब इससे प्रीवियस की बात करें 2022 में हुआ था, जिसका ट्वेंटी सेवेंथ एडिशन था, होस्ट कंट्री टोक्यो जापान थी और विनर रही थी चाइना, ठीक है, चाइना यहाँ जीत गई थी बैडमिंटन में। तो सबसे पहला वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप 1977 में स्वीडन में हुआ था, जिसमें डेनमार्क जीती थी, ठीक। अब देखो 2023 का BWF world badminton championship तो डेनमार्क होस्ट कर रहा है, ट्वेंटी एट्थ एडिशन है। इसके बाद अब होगा 2025 में, ठीक है, 2025 में होगा, ट्वेंटी नाइन्थ एडिशन होगा और पेरिस फ्रांस होस्ट करेगी और India will host BWF world badminton championship in 2026, ठीक। नेक्स्ट का भी बता दिया, 2025 तो फ्रांस कर रही है, 2026 इंडिया करने वाली है होस्ट, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बन जाती है थोड़ा, अगर 2026 का भी पूछ ले, क्या पता अपना इंडिया के नाम की वजह से, तो आपको इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए कि BWF world badminton championship 2026 India host कर रहा है, ठीक। So the next question is which country will host the 2026 Men's Hockey World Cup? 2026 पुरुषों की हॉकी विश्व कप की मेजबानी कौन सा देश करेगा? बेल्जियम एंड नीदरलैंड, ठीक। तो Belgium and Netherland 2026 men's hockey world cup की मेजबानी करने वाला है। जो इस बार का होगा 2026 वो सिक्सटीन्थ एडिशन होगा और जो फिफ्टींथ एडिशन रहा इससे प्रीवियस का वो 2023 में हुआ था, उसमें होस्ट कंट्री इंडिया थी। तो ये भी अपने में इंपॉर्टेंट हो जाता है, अगर या तो इंडिया विनर रही हो या रनर अप रही हो या होस्ट कंट्री रही हो, तो वो अपने में ही इंपॉर्टेंट हो जाता है बहुत। तो आप प्रीवियस भी जरूर देखना, 2023 में हुआ था, 15 एडिशन था, पंद्रहवां एडिशन था और इंडिया होस्ट कंट्री रही थी, विनर रही थी जर्मनी और रनर अप रहे था बेल्जियम, ठीक है। और जो first man hockey world cup है वो 1971 में पाकिस्तान में हुआ था और उस टाइम 1971 में पाकिस्तान ही जीता था, ठीक है।
नेक्स्ट है in which of the following city World Athlete Championship in 2023 will be held? 2023 में निम्नलिखित में से किस शहर में विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप आयोजित की जाएगी? ठीक, तो ये की जाएगी बुडापेस्ट में। ठीक, थोड़ा देखते हैं इसके बारे में हम। 2023 world athlete championship Budapest Hungary में होस्ट कर रहा है, नाइनटीन्थ एडिशन है। ठीक, इससे पहले 2022 में हुआ था जिसका एटीन्थ एडिशन था, यूएसए ने होस्ट किया था और यूएसए ही जीता था और मोटो था उस बार का फील द ग्लोरी। ठीक, सबसे पहले वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप 1983 में हुआ था, फिनलैंड में हुआ था, जिसमें ईस्ट जर्मनी जीती थी। अगर हम 2025 की बात करें कि नेक्स्ट कब होगा, इस बार का तो हंगरी में बुडापेस्ट में हो रहा है, हमें पता है, नाइनटीन एडिशन है 2023 का। अब नेक्स्ट होने वाला है 2025 में, जिसका ट्वेंटियथ एडिशन है और होस्ट कंट्री है अपनी टोक्यो जापान। ठीक, नेक्स्ट है which of the following country will host the fourth summer youth Olympic game in 2026। निम्नलिखित में से कौन सा देश 2026, 2026 में चौथे ग्रीष्मकालीन युवा ओलंपिक खेलों की मेजबानी करने वाला। 2026 का समर यूथ ओलंपिक गेम्स है फोर्थ। ठीक है, कौन सा देश मेजबानी कर रहा है? सेनेगल। ठीक है, सेनेगल कर रहा है, तो डकार सेनेगल कर रहा है, इसका होस्ट फोर्थ एडिशन है 2026 का समर यूथ ओलंपिक का। ठीक है, तो इसीलिए चौथा बोल दिया क्योंकि फोर्थ ही एडिशन है इसका 2026 का। इससे पहले 2018 में हुआ था जिसका थर्ड एडिशन था, ब्यूनोस एरीज और अर्जेंटीना ने इसको होस्ट किया था। सबसे ऊपर कौन रहा था इसमें? रशिया जीता था, सेकंड नंबर में चाइना आया था, फिर जापान रहा था, इंडिया की सेवनटीन्थ पोजीशन थी। ठीक, और मोटो था फील द फ्यूचर। और सबसे पहला समर यूथ ओलंपिक गेम हुआ था सिंगापुर में 2010 में, जिसमें चाइना जीता था और इंडिया की फिफ्टी एट्थ पोजीशन थी। ठीक, नेक्स्ट है which of the following country will host the fourth winter youth Olympic game in 2024। अभी बात चल रही है समर यूथ ओलंपिक गेम की 2026 की, अब बात चल रही है विंटर यूथ ओलंपिक गेम 2024 में होने वाला है, इसका भी फोर्थ एडिशन है। कौन सा देश मेजबानी करने वाला है? साउथ कोरिया। ठीक, तो 2024 का विंटर यूथ ओलंपिक गेम, अगर ओलंपिक गेम की बात कर रहे हैं तो समर और विंटर दोनों आ जाते हैं। ठीक है, तो विंटर यूथ ओलंपिक गेम की मेजबानी करने वाला है 2024 का साउथ कोरिया और गानवन प्रोविंस। ठीक है, फोर्थ एडिशन है और मोटो है लेट्स मेक इट टुगेदर। इससे पहले चार साल पहले 2020 में हुआ था, थर्ड एडिशन था, लुजाने स्विट्जरलैंड ने इसको होस्ट किया था। सबसे टॉप पे रही थी Russia, then Switzerland, then Japan. ठीक, और सबसे पहला विंटर यूथ ओलंपिक हुआ था ऑस्ट्रेलिया में 2022 में, जिसमें जर्मनी जीती थी।